नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में तुला राशि के बारे में, तुला लग्न के बारे में। अक्टूबर के महीने में कैसा रहेगा अक्टूबर का महीना, क्या चेंज आ सकते हैं हमारे अक्टूबर के महीने में, लाइफ के किन फील्ड में चेंज आएंगे और क्या हम सावधानियां बरत सकते हैं, किस आ, लाइफ के क्षेत्र के लिए क्या खबर है, क्या अच्छाई, क्या कुछ सावधानी हम बरत सकते हैं। तो सभी क्षेत्रों के बारे में बात करेंगे, सभी बातों के ऊपर ध्यान देंगे, सभी ग्रहों के बारे में, उनकी दृष्टियों के बारे में सब कुछ देखेंगे। तो देखिए, इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली फिलहाल में। अब मैं ये जो कह रहा हूं आपकी कुंडली, मैं बात कर रहा हूं गोचर कुंडली की। गोचर का मतलब होता है फिलहाल में जो ग्रह हैं, जिस राशि में है, जिस नक्षत्र में है, आपके लग्न या आपकी राशि के अनुसार उसकी बात कर रहा हूं मैं। अब यहाँ लग्न और राशि ये दो चीज़ हैं। लग्न वो है जो आप अगर अपनी पत्री खोलेंगे, जो कुंडली खोलेंगे, चाहे वो आपका एस्ट्रोसेज हो या जो भी हो, जो कुंडली बनकर आती है उसमें आ, ये जो भाव है ना, ये पहला वाला भाव, इसमें अगर सात नंबर लिखा है तो इसका मतलब है कि आपका लिब्रा लग्न है, तुला लग्न है। अगर जहां पर चंद्रमा है वहां पर सेवन नंबर है, सात नंबर है, तो फिर आपकी तुला राशि है या लिब्रा जो है आपकी राशि है। तो हमारे यहाँ वैदिक ज्योतिष में हम चंद्रमा की जिस राशि में होता है उसी को राशि बोलते हैं और लग्न में जो राशि होती है वो आपका लग्न होता है। तो इस तरह से हैं आपके ग्रह फिलहाल में। अच्छा, एक कुंडली तो ये है जिसकी हम बात कर रहे हैं, एक और कुंडली है जो और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और वो है आपकी जन्म कुंडली। आपकी जन्म कुंडली की जो होगी वो अलग है, ये गोचर की कुंडली है। ये फिलहाल में जहाँ पर ग्रहों की स्थिति है। और जन्म कुंडली जब आप पैदा हुए थे, जिस मोमेंट आप इस पृथ्वी पर आए थे, और वो समय वही होता है जब माता से बेबी को अलग किया जाता है, वो जो काटी जाती है उसको नाल बोलते हैं, या अलग किया जाता है माता से फिजिकली, वो समय लिया जाता है। नॉर्मली फर्स्ट ब्रीथ का समय उसी को बोलते हैं। तो वो जो समय होता है उस समय पर जो तारा नक्षत्र ग्रह थे उसके अकॉर्डिंग तो वो जन्म पत्री है, वो मेन होती है, वो बताती है कि व्यक्ति कितना ऊपर जाएगा, शादी कब हो सकती है, प्रेम विवाह होगा या फिर शादी का जो विवाह जो लाइफ है वो कैसी रहेगी, कैरियर किस फील्ड में ज़्यादा अच्छा रह सकता है, व्यक्ति फेम मिलेगा या पैसा मिलेगा, वो सब चीज़ें उस समय ही तय हो जाती है। अब गोचर कुंडली क्या बताती है, ये बताती है अब हो पाएगा या नहीं, या कब होगा। दशा महादशा बताती है कब होगा, फिर उसमें भी गोचर देखते हैं कि गोचर कब फेवर कर रहा है, तब होता है। तो चीज़ें तो जब ही तय हो जाती हैं जब आप पैदा होते हैं, जैसा कि चाणक्य ने कहा है, जैसा कि आ, बहुत सारे ऋषियों ने कहा है कि वो जन्म समय ही प्रारब्ध तो उसी समय हो जाता है। अब सिर्फ ये बताती है कुंडली की क्या हो सकता है, अगर कुंडली में योग है तो गोचर उसका रिजल्ट देते हैं। तो इस तरह से, इस तरह के रिजल्ट हैं आपके, इस तरह की कुंडली दिखती है। आ, तो यही बात है। देखिए साढ़े साती हुई लोग परेशान रहते हैं, ढैया हुई लोग परेशान रहते हैं, पर अगर आपकी जन्म कुंडली की दशा महादशा अच्छी है तो साढ़े साती हो या ढैया हो आपको कोई खास परेशानी नहीं होती है। पर अगर वहाँ पर कुछ ऐसा है और दशा महादशा नहीं है, उस समय आपकी ढैया वगैरह आ जाए तो प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह से देखिए आपकी दिखती है कुंडली। ये पहला भाव है, ये प्रथम भाव है, इसमें बुध बैठे हैं जो वाणी के मालिक हैं। बुध जो होते हैं हमेशा स्पीच को दिखाते हैं, मौसी को दिखाते हैं और दोस्तों को भी दिखाते हैं, कम्युनिकेशन को दिखाते हैं। दूसरे भाव में द्वितीय भाव जो कि धन का है, फैमिली का है, उसमें केतु बैठे हैं जो कि मोक्ष कारक हैं, मोक्ष को दिखाते हैं, स्पिरिचुअलिटी को दिखाते हैं। ये तृतीय भाव है जो छोटे भाई, पड़ोसी और कम्युनिकेशन का है, पराक्रम का भाव है। इसमें गुरु बैठे हैं अपनी ही राशि में, बहुत अच्छी बात है। अब वो वक्री भी नहीं है तो ये एक शुभ समाचार है। शनि जो है आपके चतुर्थ भाव में बैठे हैं जो कि मन की शांति को दिखाता है, घर गाड़ी बंगले को दिखाता है। शनि यहाँ पर अपनी ही राशि में शश नाम का महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं। ये पराक्रम नाम का एक तरह से योग बन गया है और ये शश नाम का महापुरुष योग है। हालांकि ये शनि की ढैया भी है जिनकी तुला राशि है, मतलब जिनका चंद्रमा तुला में है। ढैया में क्या होता है, ढैया का मतलब होता है इम्तिहान। शनि इम्तिहान लेते हैं, प्रॉब्लम लाते हैं, कार्य में बदलाव आता है और मेहनत ज़्यादा करनी होती है। एक्चुअली वो आपको सिखाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि बंदा कितना मेहनत कर सकता है और कितना हार नहीं मानेगा, कितना अपने सही नियम के अकॉर्डिंग कितना आगे बढ़ पाएगा, उस चीज़ को देखते हैं। ढैया ऐसी कोई बुरा समय नहीं होता, कठिन समय होता है। जैसे कि एग्ज़ाम हमेशा कठिन होता है और बच्चे हमेशा उससे डरते हैं कि भैया पढ़ाई करनी होगी, तो वही वाली बात है। और जिनका लग्न है सातवां तुला, उनके लिए ढैया नहीं है, पर उनके लिए भी समय थोड़ा सा मेहनत करने वाला ही है। पंचम में कोई ग्रह नहीं है अभी फिलहाल। और छठा जो भाव है, जो रोगड़े शत्रु का भाव है, उसमें मंगल है चार अक्टूबर से, चौथा जो अक्टूबर है उससे फोर्थ अक्टूबर से जो है सिक्स्थ हाउस में मंगल है, मार्स है। ये सेवन्थ हाउस है, सातवां भाव है जो शादी का होता है।
बिजनेस का होता है, फेम का होता है, यश का होता है, पैसे का भी होता है, एक्चुअली में यात्राओं का होता है। ये अष्टम है जिसमें राहु बैठे हुए हैं। राहु और केतु के ऊपर का जो महापरिवर्तन है उसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उसमें ज़्यादा विस्तार में डिटेल में बताया गया है, उसे आप ज़रूर देखिएगा क्योंकि एक बड़ा परिवर्तन हुआ है। ये भाग्य भाव है, भाग्य भाव में कोई नहीं है। ये कर्म भाव है, दसम भाव है, इसमें भी कोई नहीं। ये आपका एकादश भाव है। एकादश भाव से आपकी इच्छा पूर्ति को देखा जाता है, रिजल्ट्स को देखा जाता है। इस भाव में गोचर में सभी ग्रह अच्छा करते हैं और आपके यहाँ पर शुक्र आए हुए हैं। ये बारहवां भाव है, इसमें सूर्य हैं। बारहवां भाव को व्यय भाव बोलते हैं, मोक्ष भाव बोलते हैं। कई बार इसको फॉरेन सेटलमेंट और फॉरेन कंट्रीज का भाव भी बोलते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भाव बोलते हैं, नींद का भाव बोलते हैं। और कुछ लोग इसको आ, कह सकते हैं कि सबकॉन्शियस माइंड का भाव भी बोलते हैं, सपनों का भाव बोलते हैं, अदर डायमेंशन का भाव भी बोलते हैं। तो देखिए इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली। अब हम एक एक ग्रह को लेते हैं और उसका जो इफेक्ट होगा सभी के लिए, चाहे वो स्टूडेंट्स हों, चाहे आप जॉब में हो या कैरियर में हो, या फिर आप एज थोड़ी और ज़्यादा हो, सभी के लिए हम बातें करेंगे क्या हो सकता है। जैसे कि बुध आ रहे हैं पहले भाव में। बुध क्या है आपके? नवम मतलब भाग्य के मालिक हैं और फॉरेन लैंड के मालिक हैं, नींद के मालिक हैं, एक्सपेंडिचर खर्च के मालिक हैं। एक तो खर्च आएगा, आप खर्च करेंगे आरामदायक चीज़ों के ऊपर, ऐश्वर्य की चीज़ों के ऊपर, इंद्रिय सुख की चीज़ों के ऊपर, जैसे कि एक एयर कंडीशनर है, कोई भी चीज़ जो आराम देती है उसके ऊपर खर्च आएगा। और भी किसी चीज़ के ऊपर खर्च आ सकता है, घर में यात्रा हो सकती है, पढ़ाई के ऊपर भी खर्च आ सकता है। और भाग्य से, भाग्य आपका साथ देगा, खर्च होगा, वो एक उसका एक पहलू है, पर दूसरा पहलू ये भी है कि भाग्य आपका साथ देगा, लोग आपकी बात सुनेंगे, आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो अपनी पत्नी के साथ, पति के साथ, प्रेमी के साथ, प्रेमिका के साथ और कॉन्ट्रैक्ट में, बिजनेस में वो काफ़ी अच्छा रहेगा और उससे आपको लाभ भी होगा, उससे आपको लाभ भी होगा, क्योंकि यहाँ बैठे बुध जो हैं सप्तम भाव को देख रहे हैं, जो कि कम्युनिकेशन दिखाता है किसके साथ, अपोजिट पोल के साथ, मतलब स्त्री पुरुष के साथ, दोस्तों के साथ, आपके जो जिससे आपका बिजनेस है उनके साथ। बुध पहले भाव में दिग्वाला प्राप्त करते हैं, उनको एक स्पेशल स्ट्रेंथ प्राप्त होती है, तो आपकी बुद्धि जो है काफ़ी इंटेलेक्ट काफ़ी शार्प रहेगा, प्लानिंग आप काफ़ी अच्छी कर पाएंगे और अच्छी प्लानिंग होती है तो कार्य भी अच्छे होते हैं।
बुध की बात करें तो देखिए 14 अक्टूबर से 2 नवंबर तक, मतलब पूरे अक्टूबर 14 के बाद बुध थोड़े वक्री हो जाएंगे। तो 14 तक खास कर कि कोई अगर आपको नया काम शुरू करना है, नई चीज़ करनी है, कोई बहुत बड़ा निर्णय लेना है डॉक्यूमेंट्स में, बिजनेस में, कार्य में, किसी में भी, 14 तक लेने की कोशिश करें उसको। आ, क्योंकि बुध जो है वक्री जब होते हैं तो बोलते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं ले सकते, थोड़ा चेक करके, डॉक्यूमेंट्स का जब मामला हो तो ज़रूर चेक करके लें, और क्योंकि उसमें गलती हो सकती है कम्युनिकेशन में। ये अब इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि गलती गलती तो हो सकती है, पर उस गलती से आपको फ़ायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन आपकी जन्म कुंडली में बुध की स्थिति कैसी है, हो सकता है गलती से आपका फ़ायदा हो जाए, ये भी हो सकता है। पर यह है कि हाँ, 14 तारीख के बाद जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको थोड़ा सा चेक करके 2-3 बार देखकर कोई भी कम्युनिकेशन है उसका ध्यान रखना है, और मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, पर ऐसा कोई डरने वाली बात नहीं है, ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है। अगर हम केतु की बात करें, केतु और राहु का ये जो चेंज हुआ है आपके लिए, तो केतु का दूसरे भाव में आना, वाणी से कुछ अचानक ऐसा निकल जाना जो वास्तव में आप कहना नहीं चाहते थे पर निकल जाता है ना। कभी मुंह से बोलते हैं कि हो गया, कह दिया, ऐसा कहना नहीं चाहता था या कहना नहीं चाहती थी पर निकल गया, उस समय गुस्से में निकल गया, जो भी है, तो फिर बाद में माफ़ी मांगते हैं लोग अक्सर। तो इस तरह की सिचुएशन हो सकती है। तो बड़ा शालीनता से, बड़े प्रेम से, बड़े ध्यान से बोलें, मीठी वाणी बोलिए। वो कहावत है ना कि मीठी वाणी बोलनी चाहिए आपको। आप हर बार शायद इस कंडीशन में ना हो कि आप किसी की हेल्प कर पाएँ, कर सकते हैं, चाहिए, करना चाहिए, पर ना हो, पर बोल तो सकते हैं, एडवाइस तो अच्छी दे सकते हैं, अपने मन से उनके प्रति, उनके लिए इच्छाएं तो अच्छी रख सकते हैं। और जैसी एनर्जी आप देंगे, जैसी आप इच्छाएं रखेंगे, वैसी आपके पास घूमकर अक्सर आती हैं, अक्सर आती हैं, क्योंकि हम सब जो हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, सब एक दूसरे से जुड़े हैं। ये जो एक समूह है, जिस तरह इतनी दूर के स्टार्स हमको प्रभावित करते हैं, हमारे अंदर से ही करते हैं, दिल के थ्रू, मन के थ्रू, उसी तरह से हम जो आसपास हैं वो भी तो आपस में जुड़े हैं ना। कॉमन सेंस की बात है और ये सत्य भी है। जब ही तो देखा ना, माता को सपना दिख जाता है कभी-कभी, अगर पुत्र के जीवन में कुछ आ, बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन है, वो फील कर लेती है इतने हज़ारों किलोमीटर दूर से भी, क्योंकि हम सब एक दूसरे से जुड़े हैं। जिस तरह की एनर्जी हम देते हैं, जिस तरह की हम थॉट्स हम क्रिएट करते हैं, उस तरह का हम पर असर पड़ता है। मेडिकली भी ये प्रूव है। आप थोड़े से देर स्ट्रेस में आके देखिए, लीवर आपका थोड़ा सा डाउन हो जाएगा, भूख आपको लगनी कम हो जाएगी 5 मिनट में ही।
थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए, हंसिए खेलिए, मन बच्चों के साथ में, जो चीज़ आपको पसंद हो, अच्छी चीज़ जो आपको पसंद हो, और फिर देखिए आप तुरंत थोड़ा सा अच्छा फील करते हैं, आपके काम करने की एनर्जी भी ऊपर जाएगी, चाहे वो याद करने की हो या बताने की हो या किसी चीज़ को प्लान बनाने की हो। तो ये बहुत ज़रूरी है कि पॉजिटिव रहें। यहाँ से जो केतु और राहु की दृष्टि, राहु का जो अष्टम है, सेहत का थोड़ा ध्यान रखना, इस वजह से मैं इस बात को ध्यान दे रहा हूँ। सेहत के ध्यान के लिए आपकी मानसिक और शारीरिक दोनों ही चीज़ें ज़रूरी हैं। खाने का ध्यान रखें, बैलेंस रखें खाने में और क्या कह सकते हैं काम में, आराम भी हो आपके पास। वाणी का ख्याल रखें, खाने पीने में सात्विक खाना लें, हल्का खाना लें, सात्विक खाना लें, क्योंकि राहु केतु जब सेकंड भाव को प्रभावित करते हैं तो वाणी के साथ साथ भोजन का जो इंटेक है वो थोड़ा सा तामसिक करने की कोशिश कर सकते हैं। और तामसिक भोजन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता। जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे चाहे वो अल्कोहल हो चाहे वो मीट हो, जो भी हो, वो आपके हेल्थ के लिए उतना ही नेगेटिव होने लगता है, आपके इंटेस्टाइन के लिए भी। बहुत सारे जो कैंसर हैं उसमें इस चीज़ का रोल होता है। और धीरे धीरे जैसे साइंस बढ़ता जा रहा है ये चीज़ें भी और ज़्यादा खुलती जा रही हैं कि ये जो खाना है वास्तव में तामसिक खाना हमारे लिए अच्छा नहीं है। ज़्यादा जला भुना खाना भी तामसिक होता है, याद रखिएगा। बहुत ज़्यादा स्पाइसेस, बहुत ज़्यादा स्पाइसेस भी तामसिक हो जाता है, तो हल्के हल्के स्पाइस अच्छे हैं। अब इसके बाद अगर हम गुरु की बात करें, गुरु जो तृतीय भाव में, जो कि आपके षष्ठेश भी हैं और तृतीयेश भी हैं, बहुत ज़्यादा शुभ ग्रह नहीं है पर फिर भी तृतीयेश तृतीय भाव में अच्छा है। इच्छाएं काफ़ी रहेंगी, कामनाएं काफ़ी बढ़ेंगी, आप बहुत कुछ करना चाहेंगे, आप बहुत कुछ प्राप्त करना चाहेंगे। इस महीने आप बहुत मेहनत करने की कोशिश करेंगे और कुछ इच्छाएं पूर्ण होंगी भी। जितनी मेहनत करेंगे उसकी कुछ इच्छाएं अवश्य पूर्ण होंगी, क्योंकि यहाँ से गुरु भाग्य भाव को देख रहे हैं तो भाग्य साथ देगा, क्योंकि भाग्य भी लग्न में आ रहे हैं, कुछ खर्चा भी होगा तो इनकम भी होगी, और जितनी प्रयास करेंगे तो उसका कुछ रिजल्ट भी अब निकल के आएगा ही आएगा। गुरु की यहाँ से दृष्टि जो आपके सप्तम भाव पर पड़ रही है वो भी मार्गी गुरु की दृष्टि। तो अब आया मौसम प्यार का, मोहब्बत का, शादी का, विवाह का। तो जो लोग सिंगल हैं, इनके जीवन में कोई प्रेमी नहीं है या प्रेमिका नहीं है और वो चाहते हैं, तो देयर इज ए अपॉर्चुनिटी, यहाँ पर एक संभावना है कि आपके जीवन में कोई आ सकता है, कोई आ सकता है। इसके साथ साथ जिन लोगों की शादी, रिश्ता ढूंढ रहे हैं, शादी नहीं हो पा रही है, तो अगर आपका गुरु कुंडली में अच्छा है, उसकी दशा महादशा है और ट्रांजिट में भी वो आपको फेवर कर रहे हैं, तो शादी वगैरह के लिए अच्छा समय है। गुरु की यहाँ से दृष्टि सीधी नवम भाव पर भी है, तो यात्राएं के लिए पिता के साथ रिलेशन में सुधार होगा, गुरुओं के साथ रिलेशन में सुधार होगा। आपकी मुलाकात किसी गुरु से हो सकती है बाहर, जब कभी यात्रा पे हो, कहीं बाहर जा रहे हैं उस समय ऐसे व्यक्ति से जो गुरु समान हो उससे हो सकती है। रिलेशन जो है आपका आपके पड़ोसी से, छोटे भाइयों से सुधार होगा उसमें। आपस में अगर पहले थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही थी किसी कारण से, वक्री गुरु है जो भी है, अब उसमें मिठास आएगी। रिश्तों में भी मिठास आएगी, पत्नी के साथ, प्रेमी के साथ, प्रेमिका के साथ, पति के साथ रिश्तों में मिठास आएगी, संबंधों में सुधार आएगा। यहाँ बैठे गुरु आपको बड़े भाई से जो रिश्ता होता है उसमें भी सुधार लाएंगे। आपका जो सर्कल है, फ्रेंड सर्कल, उसको बड़ा करेंगे। आपकी मुलाकात किसी ऐसे बहुत ही सीरियस हाई पोस्ट के व्यक्ति से हो सकती है जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। तो एक तरह से आ, आपके लिए काफ़ी अच्छा समय है। स्त्रियों के थ्रू, फीमेल्स के थ्रू आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, चाहे वो आपकी बहन हो, माता हो, पत्नी हो, तो उनकी बात माने। और काफ़ी सारे आपके दोस्तों में कुछ फीमेल फ्रेंड्स जुड़ सकती हैं, इस तरह का यहाँ पे संभावना है। इसके साथ साथ आपका जो छोटे भाई हैं उनकी कोई आइडिया आपके काम आ सकता है एज ए गुरु, मतलब वो कोई आइडिया देंगे वो आपको बहुत ज़्यादा फेवरेबल हो सकता है आपके लिए। गुरु के बाद अगर हम शनि को देखें तो शनि चतुर्थ भाव में नॉर्मली माता के लिए बहुत अच्छे नहीं होते, आत्मिक सुख के लिए तो बहुत अच्छे नहीं होते, पर घर, गाड़ी, बंगला, जमीन खरीदने के लिए अच्छे होते हैं, not bad. खास करके अगर आपका तुला लग्न है तब आपके पोस्ट पोजीशन को भी ये वृद्धि करेंगे, बिजनेस को भी बढ़ाएंगे अगर ये तुला लग्न है, पर मेहनत काफ़ी कराएंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत करते रहेंगे तब थोड़ी थोड़ी उन्नति होगी। और अगर अगर आपका तुला राशि है तो ये ढैया है, काफ़ी मेहनत कराएंगे, पर उसके बाद भी देखिए ये इस बात का ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत मेहनत करें कुछ ना हो। ऐसी कंडीशन तब बन सकती है अगर शनि आपके कुंडली में कमज़ोर हो, फिलहाल आपकी शनि राहु केतु इनकी दशा अंतर्दशा चल रही हो और अष्टक वर्ग में भी शनि के पॉइंट कम हो, तब काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। पर याद रखिएगा, जिसने मेहनत नहीं की वो कभी ऊपर नहीं गया, और जितना बड़ा भक्त होता है उसकी परीक्षा उतनी बड़ी होती है। अगर आपको कहीं बहुत ऊपर ले जाना है इस प्रकृति को, तो फिर वो इम्तिहान लेगा ही लेगा। कहते हैं ना, जिंदगी इम्तिहान लेती है, ये बात सही है। आ, ये पहले भी मैं कह चुका हूँ, देखिए बहुत बार आपने देखा होगा कि किसी बहुत बड़ी सफलता से पहले व्यक्ति के जीवन में बड़ी कठिनता आती है और उसके कई उदाहरण आपको मिलेंगे। जैसे कुछ दिन पहले मैं एक ऑटोबायोग्राफी पढ़ रहा था, वो एक स्त्री हैं जो हिमालय पर पहुंच गई, उससे कुछ दिन पहले उनका ट्रेन में एक्सीडेंट हो गया तो टांगें जो हैं टूट गई, डॉक्टर ने कहा ये तो चल नहीं पाएगी, नाम भूल रहा हूँ मैं, और फिर बाद में वो हिमालय पे मतलब एवरेस्ट तक पे गई वो लेडी। तो कितनी बड़ी बात है। विराट कोहली, आ, उन्होंने क्रिकेट में मतलब वो खेल रहे थे, काफ़ी अच्छा स्कोर किया था। रात को फ़ोन आता है कि उनके पिता की डेथ हो गई। अगले दिन उनके मन में असमंजस कि क्या करूं, पिता भाई कितनी बड़ी बात है, पर फिर भी वो गए, खेले, सेंचुरी बनाई और फिर आके अपने पिता का जो क्रियाक्रम अंतिम संस्कार जो होता है वो किया। तो उन्होंने अपने कह सकते हैं कि हिम्मत दिखाई। प्रकृति ने तो उनसे एक तरह का एग्ज़ाम लिया कि भाई करके दिखा, क्या कर सकता है, देखना चाहती है प्रकृति आप क्या कर सकते हैं। तो वो एक ऐसी चीज़ें करती है। बहुत से लोग कहते हैं अब तो मतलब टांग टूट गई तो हिमालय की बात दूर की बात है, चलेंगे भी नहीं, ऐसा होता है ना, हिम्मत ही हार जाते हैं। विराट कोहली भी चाहते तो मैच कैंसिल कर सकते थे और सीधा वहाँ जाते। तो मुझे लगता है पिता को भी प्रसन्नता हुई होगी कि बच्चे के अंदर हुनर है, वो आगे बढ़ना चाहता है। वो पैसे के लिए आगे बढ़ना नहीं चाहते थे, वो कुछ बनने के लिए आगे बढ़ना चाहते थे। पैसा कमाना इम्पोर्टेंट नहीं है, पर कई बार पैसा कमाने के लिए आदमी को बहुत कुछ सीखना होता है, आलस्य को दूर करना सीखना होता है, टाइम पे चीज़ें करना सीखना होता है, और तो और रिश्ते निभाने सीखना होता है, आपस में बना के रखना सीखना होता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसको पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी कह सकते हैं। वो ज़रूरी हो जाता है जब आप किसी काम में आगे बढ़ते हैं। आप सिर्फ मेहनत से आगे नहीं बढ़ सकते, वो तो कोई बहुत सारे लोग करते हैं। मेहनत के साथ साथ बहुत कुछ आपको सीखना होता है, तब आप आगे बढ़ते हैं। इसीलिए अगर आप कहीं ऊपर जाना है तो कुछ छोटी मोटी किताबें पढ़ते रहना, ज्ञान, कुछ कोर्स, चाहे वो पर्सनल डेवलपमेंट का हो, चाहे वो बात करने का हो, चाहे वो प्लानिंग बनाने का, कुछ ना कुछ सीखते रहना, अपने आप को अपलोड करते रहना। वैसे भी ये समय जो ढैया का है वो अपने आप को डेवलप करने के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जैसे ही शनि फिर ये ढैया ख़त्म होगी उसका रिजल्ट आपको मिलेगा जब शनि दूसरे भावों में आएंगे तब। शनि की यहाँ से दृष्टि जो है मंगल पर पड़ रही है, छठे भाव पर पड़ रही है। पहली बात तो रोग ऋण शत्रु का तो ये विनाश करेंगे, पर सेहत का ध्यान रखना है, सेहत का ध्यान रखना है, किसी से फालतू की बात में झगड़ा नहीं करना है, किसी को बहुत ज़्यादा पैसे नहीं देने हैं कर्ज वगैरह में, वो उसको देने में मुश्किल हो सकती है।
शनि की सीधी सीधी दृष्टि दसम भाव पर है तो पिता के साथ, बॉस के साथ थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, उसमें थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, फालतू की बात पे बात बढ़ सकती है, तो उसको इग्नोर कर दें अगर वो कुछ कहना चाहते हैं। अगर उनका मूड सही नहीं है तो उस बात को हो सकता है उस दिन उनके सामने ना जाएं, जाएं भी तो डिप्लोमेटिक तरीके से किसी बात को तूल ना दें, इस इस बात का ध्यान रखें। शनि की जो है दसम दृष्टि यहाँ से लग्न पर पड़ेगी तो चीज़ें लेट होंगी। मेहनत करने के बाद भी आपको ऐसा लगेगा जैसे कि आपके प्रयास जो हैं व्यर्थ जा रहे हैं, वास्तव में व्यर्थ जा नहीं रहे हैं। वो सब शनि महाराज स्टोर कर रहे हैं, देख रहे हैं कितना धैर्य है इसके पास, क्योंकि धैर्य बहुत ही अच्छे गुणों में से एक है। सभी के पास धैर्य नहीं होता, बुद्धि बहुतों के पास होती है, पर धैर्य होना बड़ी बात है। जहां थोड़ी सी देर होती है लोग अपना बैलेंस खो देते हैं और कुछ उल्टा सीधा करने की सोचते हैं, और यहीं परीक्षा खत्म हो जाती है और फिर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। धैर्य के साथ लगे रहें, सही रास्ते पर लगे रहें, क्योंकि शनि को झूठ, लालच, बेईमानी, दूसरों को सताना बिल्कुल पसंद नहीं है। इससे उल्टा सत्य, प्लानिंग, मेहनत और सबको साथ लेके चलना, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपनी तरफ से करना, वो चाहे उन करें या ना करें, वो शनि को बहुत पसंद है। जैसे भगवान श्री राम, मैं हर बार बोलता हूँ, बोलता ही रहूँगा कि जब उनको वनवास मिला चौदह साल का, जिसको कल भारतवर्ष का राज मिलने वाला है, तब भी भगवान श्री राम ने कहा जो आज्ञा माता या पिता, पिताश्री, और कितने प्यार से चले गए। उनके भाई भी बड़े आदर्श थे कि उनके साथ गए और पत्नी भी गई, पर ये बहुत बड़ी बात है, चौदह साल, वो भी उसको जो इतना योग्य, जिसको सारी प्रजा चाहती हो, पिताजी खुद चाहते थे। तो धर्म के रास्ते पर चलना चाहे कुछ भी हो जाए, वो कृष्ण भी कहते हैं। जब कर्ण से बात होती है, कर्ण कहते हैं मेरे साथ ये अन्याय हुआ, ये अन्याय हुआ, ये अन्याय हुआ, तो मतलब इसको आप तो कैसे कहोगे? तो कृष्ण कहते हैं ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि तुम्हारे पास अन्याय हुआ है, न्याय हुआ है, ये आप उस चीज़ से अपने आप को आप कह सकते हैं कि ये नहीं कह सकते इसलिए हुआ तो ऐसा हुआ। बच्चे हैं, नॉलेज नहीं है, वो एक अलग बात है, पर एक एज के बाद जो इम्पोर्टेंट है वो है धर्म। आप धर्म के पास हैं या नहीं है, कोई भी कारण इतना बड़ा नहीं है कि उसकी वजह से आप कुछ गलत रास्ते पर अधर्म का साथ दें, जैसे कि कर्ण दे गए थे दुर्योधन का साथ देकर। तो बात ये वाली थी समझने वाली, क्योंकि ये ढैया है तो ढैया की बहुत महत्वपूर्ण बात है। इसके साथ साथ बजरंग बली की पूजा, माता काली की पूजा, भगवान कृष्ण की पूजा और भोलेनाथ की पूजा जो है ढैया के लिए बहुत अच्छी है। गरीबों का शनिवार वाले दिन कुछ ना कुछ करना, उनको दान देना, पुण्य उनके लिए कुछ करना, कंबल दान करना, काली छतरी, काला जूता, ये सब जो बताया जाता है, मतलब उसका ये है कि उनकी सहायता करना दिल से, मन से, और अपने लिए नहीं, उनके लिए। और हो सके तो जब ढैया खत्म हो जाए उसके बाद भी करते ही रहना। और हमारे ग्रंथों में लिखा है कि जो भी आपकी आमदनी है उसका दस परसेंट, अब दस परसेंट नहीं कर सकते तो पाँच परसेंट भाई कुछ ना कुछ पुण्य के काम में लगाता ही चाहिए, लगाना ही चाहिए, भले ही अच्छा काम चल रहा हो आपका या ना चल रहा हो, क्योंकि और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आप उसी का उसी को दे रहे हैं, थोड़ा सा दे रहे हैं, हंड्रेड परसेंट आ रहा है उसमें से दो परसेंट पाँच परसेंट दे रहे हैं, उसमें भी आदमी को प्रॉब्लम होती है। और कुछ तो उस पर भी अपना नाम लिखना चाहते हैं कि भाई ये जो कुर्सियां हैं उसने दान दी, ये उसने दान दिया। और वास्तव में दान वो होता है कि दायां हाथ दे तो बाएं को पता ना चले, और नेकी वो होती है कि बोलते हैं नेकी कर दरिया में डाल, अपनी तरफ से किया और भूल गए, वही वास्तव में कर्म होता है। पूजा भी वही होती है कि ईश्वर की भक्ति में लीन हुए, मंत्र पढ़ा और कितनी बार पढ़ा आपको ध्यान नहीं, ना कुछ मांगा ना कुछ, बस अपने प्यार से अपने मन से किया और पूजा की मन से, और बाद में भूल गए, कुछ मांगा नहीं। तो वो असली थैंकफुलनेस होती है आप कि ये असली पूजा होती है, इसको सात्विक पूजा कहते हैं। सबसे बेस्ट तो यही होती है। इसके बाद देखिए शनि की दृष्टियों की बात हमने कर ली। शनि के बाद हम मंगल पे आए। मंगल का छठे में आना वैसे अच्छा है ट्रांजिट में, पर चूंकि मंगल वक्री हैं, मंगल वक्री हो रहे हैं आपके 10 सितंबर से 13 नवंबर तक, और सप्तमेश छठे भाव में आ रहा है, इसके साथ साथ द्वितीय भाव का भाव छठे भाव में आ रहा है। एक तो कर्ज ना दें किसी को, पैसे का ध्यान रखें, किसी की लड़ाई झगड़े भरने में ना पड़े। जीत आपकी होगी पर उसमें पैसा खर्च हो सकता है। पत्नी की सेहत का ध्यान रखें, पति के सेहत का ध्यान रखें, आपके जो साथी हैं उनकी सेहत का ध्यान रखें। स्टूडेंट्स वगैरह के लिए अच्छा समय है, ये गुरु के मैं बता देता हूँ, जो लोग स्टूडेंट्स हैं वो देख रहे हैं कि एग्जाम की तैयारी के लिए अच्छा समय है, उच्च शिक्षा के लिए अच्छा समय है, उसमें आपको सफलता मिल सकती है। उच्च शिक्षा में स्टूडेंट्स जो हैं किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा है। प्रेमियों के लिए, जो लोग अभी यंग हैं और चाहते हैं उनके जीवन में कोई प्रेम आए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रेम। और तो आप अगर अपने जो पार्टनर है उनका उतना ही रेस्पेक्ट करते हैं जितना आप खुद की रेस्पेक्ट करते हैं, और बड़ा ही आपकी भावनाएं अच्छी हैं, तो ये एक अच्छा समय है कम्युनिकेशन बढ़ाने का। हो सकता है वो हाँ कह दे या हाँ कह दे वो लड़की या वो लड़का, और ये बातें शादी तक भी बढ़ जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि गुरु की दृष्टि जो है वो सप्तम पर आ रही है, शुक्र एकादश भाव में है और बुध लग्न में होकर सप्तम को देख रहे हैं। तो बहुत सारे ग्रह एक साथ इस चीज को कह रहे हैं कि हाँ भाई अब कोई बात हो सकती है, अब कोई बात बढ़ सकती है, रिश्ता आ सकता है, प्रेमी या प्रेमिका आपके जीवन में आ सकती है, शादी वगैरह के लिए भी समय अनुकूल है अगर आपकी दशा महादशा कुंडली में योग है तो।
इसके बाद हम देखें मंगल की दूसरी दृष्टियां। देखिए मंगल की एक दृष्टि जो है पिता के भाव पर पड़ रही है और मंगल जो है यहाँ सप्तमेश है, सप्तमेश की दृष्टि नवम पर पड़ती है, तो एक तरह से राजयोग है। यात्राओं से लाभ होगा, फिलोसॉफी से लाभ होगा, पिता से लाभ हो सकता है, गुरुओं से लाभ हो सकता है, पर थोड़े से संबंधों में, क्योंकि यहाँ शनि की दृष्टि दसम भाव पर है और मंगल पर नवम भाव पर मंगल की दृष्टि है, तो मिसअंडरस्टैंडिंग, असहमता किसी बात को लेकर, क्या कह सकते हैं उसको, गलतफहमी, मिसअंडरस्टैंडिंग, किसी बात को लेकर गलतफहमी यहाँ पर हो सकती है। तो इस बात का ध्यान रखें, पिता की हेल्थ का ध्यान रखें, उनके स्वास्थ्य का ध्यान दें, क्योंकि सूर्य जो है बारहवें भाव में रहेंगे सत्रह तारीख तक, उसके बाद वो लग्न में जरूर आएंगे पर नीच के हो जाएंगे। तो पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखें, क्योंकि सूर्य जब बारहवें भाव में होते हैं, नीच के होते हैं, तो व्यक्ति का कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम हो रहता है। इस तरह की प्रॉब्लम यहाँ पर आ सकती है। सूर्य और मंगल एक दूसरे को देख भी रहे हैं, वैसे तो वो एक दूसरे के दोस्त हैं, पर पिता के साथ थोड़ी सी गलतफहमी के चांसेस यहाँ पे बनते हैं बॉस के साथ। और जो कॉन्फिडेंस वाली बात कही, तो देखिए कॉन्फिडेंस कब आता है? कॉन्फिडेंस के लिए आपको क्लियरिटी और नॉलेज होना ज़रूरी है। जब आप जानते हैं इस चीज़ को कि मैं इस टॉपिक का मास्टर हूँ, ये मुझे आता है, और जब आप उसको फेस करते हैं तो कॉन्फिडेंस फिर अपने आप आ जाता है। डर किसको नहीं लगता, सबको लगता है। हाँ, नेचुरली किसी को कम लगता है, किसी को ज़्यादा लगता है, किसी को बहुत ज़्यादा लगता है चार्ट के अकॉर्डिंग, पर जिसको बहुत ज़्यादा भी लगता है ना, वो भी जीत सकता है, वो भी जीत सकता है अगर ठान ले, वो भी जीत सकता है अगर हार न माने, वो भी जीत सकता है अगर आगे ही बढ़ता चला जाए। पर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ना तो सभी लोग इतने लकी होते हैं लाइफ में, कम ही लोग होते हैं, दस परसेंट मान लीजिए, ना ही सभी लोग इतनी मेहनत करते हैं। तो दोनों ही चीज़ें होती हैं, ना तो सभी इतने लकी होते हैं, ना ही सभी इतनी मेहनत करते हैं। मेहनत, बहुत मेहनत भी कम ही लोग करते हैं और बहुत लकी भी कम ही लोग होते हैं। <coughs> बहुत मेहनत से मेरा मतलब यहाँ पर मुक्केबाजी, फिजिकल हेल्थ, एक्सरसाइज वो नहीं है। यहाँ मेहनत का मतलब है कि आपका जो गोल है उसके अनुरूप आपकी पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट, एक प्लानिंग, एक स्मार्ट वर्क जो चाहिए होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप सेल्स में हैं तो आपको आना चाहिए कि कैसे बात करनी है। एक बार ना कहे, उसके बाद दो बार ना कहे, उसके बाद कुछ लोग तो अगर सेल्स में है वो कहेगा हाँ हाँ भाई नहीं लेना, तो वहीं से लौट आएंगे। तो, तो वहाँ उनको उनकी उनका जो मेहनत है वो ये सब चीज़ें सीखने का है। अगर वो डॉक्टर है, आप तो आपको पेशेंट को तुरंत समझना, तुरंत समझना, उसको दवाइयाँ लिखना, उसके साथ साथ उसको साइकोलॉजिकली एक रिलेशन क्रिएट करना वो ज़रूरी करना, ताकि उसको ये लगे कि हाँ भाई डॉक्टर ने उसको देखा है, उसका उसका चेकअप किया है और अब वो अच्छा होने वाला है। क्योंकि मेंटल प्लेसिबो इफेक्ट आप कह सकते हैं उसको, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अपने क्षेत्र के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें उसकी रिक्वायरमेंट है वो सीखना नहीं है तो आप उसकी प्रैक्टिस कीजिए। हर तरह की स्किल की प्रैक्टिस करें तो बातें आप में आने लगती हैं। इस तरह की मेहनत की बात कर रहा हूँ मैं, जिस तरह का आपका गोल है उसके अकॉर्डिंग। और हमेशा लंबा रास्ता चुने, सही रास्ता चुने, क्योंकि कई छोटे रास्ते अक्सर गलत होते हैं और फिर उसमें पकड़े जाते हैं तो फिर इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं। और देखिए ये हम बात कर रहे थे मंगल की। मंगल की बुध पर दृष्टि है और लग्न पर दृष्टि है, तो वाणी में थोड़ी सी जल्दबाजी हो सकती है और थोड़ी सी अधैर्यता होते अधैर्यता हो सकती है आपके, मतलब किसी चीज़ के निर्णय लेने में आप जल्दी कर सकते हैं, खास करके खास करके जब आपके बुध बकरी रहेंगे, बुध आपके बकरी हैं चौदह अक्टूबर के बाद, तो चौदह अक्टूबर के बाद थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना है। वाणी में कुछ ऐसी बात हो सकती है जो बहुत ज़्यादा प्रिय ना हो, थोड़ा कड़वा बोल दें और जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। क्रोध आ सकता है थोड़ा सा, क्योंकि मंगल जब लग्न को देखते हैं अधैर्यता बढ़ाते हैं, क्रोध बढ़ाते हैं व्यक्ति के अंदर, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मंगल की दृष्टि सूर्य पर है, बुध पर है, तो मंगल की सारी दृष्टियों की बात की। अब हम राहु की बात करें, राहु अष्टम में है, सेहत का ध्यान रखें। रिसर्च की तरफ, अकल्ट की तरफ, एस्ट्रोलॉजी की तरफ, इन सब चीज़ों की तरफ आपका ध्यान जा सकता है। और यहाँ बैठे जो राहु की दृष्टि है एक दो तीन चार पाँच सूर्य पे पड़ रही है, तो पिता के और बॉस के साथ संबंधों में ध्यान रखें, कुछ गलतफहमी हो सकती है, खर्चा यहाँ से राहु ला सकते हैं। राहु की दृष्टि जो वाणी के भाव पर है, तो वाणी का खास ख्याल रखें, वहाँ केतु बैठे हुए हैं तो वाणी का खास ख्याल रखें। राहु के लिए माता दुर्गा की सर्वश्रेष्ठ पूजा है, ओम दुम दुर्गाय नमः। इसके अलावा जो नारियल का होता है कि सात बार अपने ऊपर से उतार के पानी में, वो सब सूर्य की पूजा, क्योंकि सूर्य प्रकाश है, जब प्रकाश बढ़ता है तो राहु अपने आप ही कंट्रोल हो जाते हैं। ओम घृणी सूर्य आदित्य ओम, सूर्य नमस्कार करना, आदित्य हृदय स्तोत्र, ये सब जो है सूर्य की पूजा है, वो उससे भी राहु कंट्रोल में रहता है। और आ, माता दुर्गा की पूजा जो है राहु के लिए दुर्गा सप्तशती। अब तो नवरात्रि ही आ रहे हैं सत्रह तारीख से पच्चीस तारीख तक, तो अगर आप नवरात्रि में बहुत ढंग से, मन से, दिल से माता की पूजा करते हैं तो काफ़ी हद तक ये राहु केतु का जो चेंज हुआ है आपके लिए ऑस्पिशियस हो जाएगा। राहु की यहाँ से जो दृष्टि है वो घर गाड़ी बंगले के भाव पर पड़ रही है तो गाड़ी खरीदते वक्त, घर खरीदते वक्त, गाड़ी बंगला खरीदते वक्त, ज़मीन खरीदते वक्त ध्यान रखें, क्योंकि शनि आपको खाली खरीदवा तो सकते हैं, यहाँ से खरीदवा तो सकते हैं, पर डॉक्यूमेंट्स में कोई गड़बड़ी हो सकती है, खासकर कि आपके चौदह अक्टूबर के बाद, क्योंकि बुध जो कि डॉक्यूमेंट्स को दिखाते हैं वो वक्री हो रहे हैं, तो बुध अगर चौदह अक्टूबर के बाद अगर आपकी कोई डील है तो उसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह का ध्यान रखना है। ये हमने राहु को देखा। शुक्र की बात करें तो महिलाओं से महिला दोस्त बनेंगी आपकी, अगर आप स्त्री हैं तब भी महिलाएं दोस्त बनेंगी, सहेलियां आपकी बनेंगी। अगर आप पुरुष हैं तब भी आपके ऑफिस में आप किसी से नई महिला से मुलाकात होने की यहाँ पर चांसेज है। कार्य के क्षेत्र पर किसी बड़ी कॉन्फ्रेंस की जगह पर आपकी मुलाकात आपके भाभी पति पत्नी से हो सकती है। शेयर वगैरह से आपको लाभ हो सकता है, अचानक से कोई लाभ हो सकता है। शुक्र यहाँ पर लग्न के स्वामी हैं और अष्टम के स्वामी हैं, तो लग्न का स्वामी एकादश में जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, लाभ हो सकता है, कुछ इच्छा पूर्ति हो सकती है, कोई सपना आपका पूर्ण हो सकता है। अष्टम का स्वामी एकादश में जा रहा है तो आ, जो आपका फ्रेंड सर्किल है उसमें ट्रांसफॉर्मेशन आ सकते हैं, बदलाव आ सकता है, नए दोस्त शामिल हो सकते हैं, कुछ पुराने दोस्त हो सकता है कहीं दूर जाएं, इस तरह का हो सकता है। बड़े भाई के साथ, बड़ी बहन के साथ रिश्तों में थोड़ा सा बदलाव आ सकता है, खास करके बहन के साथ, क्योंकि शुक्र हैं और शुक्र जो है स्त्री को दिखाते हैं। सूर्य की अगर बात की जाए, एकादश भाव का स्वामी बारहवें भाव में जा रहा है, तो देखिए ध्यान रखिएगा, नुकसान हो सकता है पैसे का, थोड़ा बहुत खर्चा आ सकता है, पर मल्टीनेशनल कंपनी से, इंटरनेशनल कंपनी से, फॉरेन सोर्सों के थ्रू लाभ भी हो सकता है। अगर आपका फील्ड ऐसा है जहां पर जैसे कि आप पोइट हैं, राइटर हैं, कम्युनिकेटर हैं, आर्ट का फील्ड है, तो आपके लिए ये अच्छा रहेगा ट्रांजिट। सूर्य यहाँ पर सिर्फ सत्रह तारीख तक रहेंगे, सोलह तारीख तक, उसके बाद वो यहाँ आएंगे और यहाँ वो नीच के होंगे। तो एक तो कॉन्फिडेंस का ध्यान रखें, बॉस का ध्यान रखें, और कह सकते हैं कि इलेवेंथ हाउस का जो लॉर्ड है वो लग्न में आ रहा है, एक तरह से पैसे का सोर्स तो आएगा, पर थोड़ा सा मेहनत के साथ कोई काम बिगड़ के बनने की चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं। तो ये था हमारा तुला जो है उसके लिए इस महीने का मासिक फल, राशिफल, क्या सावधानी हो, क्या क्या हो सकता है सबके में। अब जिसकी जो ग्रह दशा चल रही होगी उसका ज़्यादा रिजल्ट आएगा। सूर्य की अगर आपकी दशा चल रही है तो सूर्य वाला ज़्यादा आएगा, गुरु की चल रही है तो गुरु वाला, बुध की चल रही है तो बुध वाला, उसके अकॉर्डिंग बदल जाएगा। इसके अलावा इस महीने के जो त्यौहार हैं जल्दी से बात कर लेते हैं। देखिए सत्रह तारीख से पच्चीस तारीख तक नवरात्रि है। जय माता दी। ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चै। तो व्रत रखिएगा, कहानियाँ सुनिएगा, माता की जो कहानी है हर दिन की उससे समझिएगा। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्था, नमस्तस्ते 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 नमो नमः।
बहुत सारे देवी के मंत्र हैं, आप किसी को भी पढ़ सकते हैं। नवारण मंत्र सबसे फेमस है, इसके अलावा बहुत कुछ है, दुर्गा दुर्गा सप्तशती है वगैरह वगैरह। सारे ही बड़े शक्तिशाली हैं, खासकर कि सभी ग्रहों के लिए हैं और राहु केतु के लिए तो खासकर, राहु के लिए खासकर दुर्गा माँ की पूजा की जाती है। काली माँ की पूजा सैटर्न शनि के लिए भी की जाती है और बाकी उसमें जो नौ देवियां हैं वो नौ के नौ ग्रहों के लिए है। एक अक्टूबर इकतीस, एक अक्टूबर इकतीस अक्टूबर को पूर्णिमा है। पूर्णिमा का व्रत जो लोग रखते हैं बहुत महत्वपूर्ण है। तेरह तारीख को परम एकादशी है, सत्ताईस तारीख को पाप अंकुशा एकादशी है। परम एकादशी का जो ताल्लुक है वो धन समृद्धि, पैसा समृद्धि से है और पाप अंकुशा का जो ताल्लुक है आपके जो पूर्व जो पाप कर्म है या पुराने कर्म हैं उनको जलाने से है, कर्मों को ख़त्म करने से है, ताकि आप मोक्ष की तरफ जा सकें। बाकी आप उसको जब कहानी को पढ़ेंगे तो समझने की कोशिश करेंगे, जीवन में उतारेंगे तो आप समझ जाएंगे ऐसा क्यों है। इसके बाद प्रदोष व्रत जो है वो चौदह तारीख और अट्ठाईस तारीख को प्रदोष व्रत है। पंद्रह तारीख की मासिक शिवरात्रि है। ज्ञान रूपी शिव, स्वयं परमात्मा आनंद रूपी शिव, तो जो लोग भोलेनाथ के भक्त हैं वो उनका व्रत रखते हैं और बड़ा आनंद उठाते हैं उनके व्रत रखने में। इसके बाद सत्रह तारीख की संक्रांति है, सूर्य तुला राशि में आएंगे, तुला संक्रांति है। और सोलह तारीख की अमावस्या है। अमावस्या का व्रत राहु शनि के लिए मेनली किया जाता है। इसके अलावा अपने पूर्वजों के लिए हम अमावस्या का व्रत करते हैं, क्योंकि अमावस्या हमें पूर्वजों के पूर्वजों से जोड़ती है और पूर्वज हमसे हमेशा जुड़े हुए हैं। वास्तव में अगर हम ज्योतिष को देखें तो प्रथम भाव ये वर्तमान है, पंचम भाव ये भविष्य है और नवम भाव ये जो है भूतकाल है। भूतकाल मतलब हमसे पहले जो भी हमारी पीढ़ियां रही हैं, वर्तमान मतलब हम, और पंचम मतलब हमारी संतान, मतलब हमारे आगे की पीढ़ियां। ये वास्तव में एक ट्रायंगल है, इसको धर्मा ट्रायंगल कहते हैं और ये आपस में जुड़ा हुआ है। हमेशा हम अपने पूर्वजों से, अपनी लीनिएज से जुड़े हुए हैं, तभी कुल वगैरह का हमारे यहाँ इतना महत्व रहा है। इसलिए हमें अमावस्या के दिन अगर व्रत भी ना रहे तो कुछ ना कुछ पुण्य करना चाहिए। जैसे कौए को पानी ही दे दिया, खाना ही खिला दिया, गाय को खिला दिया, वैसे भी करना चाहिए, पर उस दिन खास कर करना चाहिए क्योंकि विशेष दिन होता है, विशेष समय होता है और समय बहुत बड़ी चीज़ है। ठीक है, एक ही समय पर वही व्यक्ति राजा हो जाता है, वही व्यक्ति रंक हो जाता है, हालांकि व्यक्ति वही है, पर समय की जो शक्ति है वो बड़ी महीन है, समय की गति बड़ी महीन है और ताकत बड़ी विशाल है। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ तुला राशि का, तुला लग्न का। आप, मुझे आशा है आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, तो प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। और इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।